Hello hello friend, welcome to this video. और इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Economy, और Indian Economy का आज हम चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं Inflation. अगर आप bpsc project manager की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा और यह चैनल भी आपके लिए शायद फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि हम इस चैनल पर वीडियो लाते हैं bpsc project manager oriented preparation करने के लिए, और जो भी सिलेबस बीपीएससी ने जारी किया है उसी के अकॉर्डिंग हम वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं और वीडियो बनाते भी हैं। ठीक है, यूनिट वन से यूनिट फाइव का ऑलरेडी हम वीडियो बना चुके हैं, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप उसको भी देख लीजिए, ज़रूर कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा मिलेगा। हम उस का प्लेलिस्ट का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उसको भी एक बार देख लीजिएगा। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Inflation. तो Inflation में जो भी बीपीएससी ने सिलेबस जारी किया है उसमें ये सारे कॉन्सेप्ट को मेंशन किया है। ठीक है, पहला है measures of inflation, types of inflation, GDP deflator, producer price index, consumer price index, wholesale price index, Residex, measure to control inflation, deflation और डिसइन्फ्लेशन। तो ये सारे कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिफिनीशन से। तो Inflation क्या होता है? Inflation, तो Inflation अगर सिंपल शब्दों में समझा तो यह महंगाई है। ठीक है, Inflation का मतलब होता है महंगाई। तो जो भी डेली कॉमन यूज की वस्तुएं होती है, जो कॉमन यूज की, कॉमन मैन की जो आवश्यकताएं होती है, उसके प्राइस में अगर इंक्रीज आता है उसको हम कहते हैं Inflation, मतलब महंगा हो रहा है सामान, मतलब महंगाई हो रही है। ठीक है, अब डेली कॉमन यूज की बात किया जाए तो डेली में आता है प्रिलिमिनरी फूड। अगर जो भी आपका फूड और खाने पीने की वस्तुएं हैं, चावल दाल गेहूं, उसके प्राइस में इंक्रीज आया, क्लॉथ में इंक्रीज आया, कपड़ों में प्राइस का अगर इंक्रीज आया, हाउस की बात किया जाए, ये भी आपको डेली नीड्स में ही आता है। डेली नीड्स मतलब प्राइमरी नीड्स में आता है। तो अगर घर, घर है उसमें आपका फ्लैट का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट या new new construction house cost, ये सारे में लैंड का परचेजिंग पावर प्राइस इंक्रीज किया तो वो सारे प्राइस में इंक्रीज हो रहा है। ट्रांसपोर्टेशन में ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ रहा है, भाड़ा का रेट बढ़ रहा है। तो जो डेली नीड्स होती है, या तो सर्विसेज हो या गुड्स हो, इस सारे चीज़ की अगर प्राइस इंक्रीज हो रहा तो हम कहेंगे कि सामान महंगा हो रहा है, मतलब महंगाई बढ़ रही है, मतलब Inflation हो रहा है। ठीक है, Inflation इंडिकेट करता है कि rise in the price of most common goods, यही है आपको सिंपल टर्म में। अब बात करते हैं कि अगर महंगाई बढ़ती है तो क्या क्या होते हैं। अगर जैसे कि प्राइस की बात किया जाए, आज सौ रुपये था और अगला साल वही प्राइस जो है उस सेम सामान का प्राइस दो सौ रुपया हो गया, तो आज हम सौ रुपये में हम खरीद लेते थे और अगला साल दो हज़ार बाईस में प्राइस हो गया दो सौ रुपये, तो हमको दो गुना पैसा ले जाना पड़ेगा। दो गुना पैसा ले जाने का मतलब है, मतलब वैल्यू ऑफ द मनी क्या हो गया, हाफ हो गया। तो वैल्यू ऑफ मनी हाफ हो गया, मतलब क्या हुआ है कि decrease in the purchasing power, मतलब पैसे का जो वैल्यू है वो डिक्रीज हो रहा है और परचेजिंग पावर उसी को इंडिकेट करता है, तो परचेजिंग पावर जो है वो घट रहा है। तो करेंसी का अगर परचेजिंग पावर घट रहा है वो इंडिकेट करेगा कि Inflation बढ़ रहा है, वाइस वर्सा, ठीक है। अब बात किया जाए कि this is the measure in percentage. अब जब भी Inflation होगा वो आपको परसेंटेज में ही कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। अब सिंपल टर्म में बात किया जाए, अगर Inflation अगर कंट्रोल मॉडरेट लेवल में है तो वो इकोनॉमी के लिए, हेल्दी इकोनॉमी के लिए आपको महँगाई रहना है। अब ये हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है, बट एक सर्टेन लेवल तक। अगर मॉडरेट लेवल तक है इसका रेट इंक्रीज का तो सही है, और वो इंडिकेट करता है कि हमारा जो कंट्री में है वो प्रोडक्शन बढ़ रहा है और एक्सपेंडिचर भी बढ़ रहा है, पब्लिक डिमांड भी बढ़ रहा है, तो वो आपको चार परसेंट अगर हम नॉर्मल रेंज की बात किया जाए तो Inflation चार परसेंट तक सही होता है इकोनॉमी के लिए, good for the healthy economy, inflation is required. But after certain limit अगर Inflation अगर बढ़ते गया बढ़ते गया और दस बारह परसेंट बढ़ गया तो उस कंडीशन में हमारा इकोनॉमी के लिए घातक होता है और ये सिचुएशन में हमारा इकोनॉमी कोलैप्स भी कर सकता है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं what are the effect of inflation. तो व्हाट आर द इफेक्ट में होता है कि purchasing power of currency obviously decrease हो जाएगा, चूंकि हमको महंगाई में ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, तो परचेजिंग पावर ऑफ करेंसी है वो, वो डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे ही Inflation बढ़ गया, महंगाई बढ़ गया, तो कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो आपको क्या हो जाएगा, वो हायर हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ लिविंग ज़्यादा हो जाएगा। अब बात किया जाए कि अगर महंगाई बढ़ गया तो उससे क्या होगा कि ये लीड करता है ये डीएक्सेलरेशन ऑफ द इकोनॉमी, मतलब हमारा जो इकोनॉमी है उसका ग्रोथ को वो रुकावट पैदा कर सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि अगर सर्टेन लेवल तक इकोनॉमी में अगर Inflation है, दैट इंडिकेट करता है कि हमारा एक्सपेंडिचर जो है वो आपका प्रमोट हो रहा है, that is good for the economy, ठीक है। अब इकोनॉमी में Inflation को मेजर कौन करता है, तो हमारी इंडिया में Inflation को मेजर करने की जो संस्था है उसका नाम है ministry of statistics and programme implementation, जिसको हम शॉर्टकट में मॉस्पी बोलते हैं, ठीक है। आगे हम डिस्कस करते हैं टाइप ऑफ Inflation। तो टाइप ऑफ Inflation, तो अब किसके बिहाफ पे क्लासीफाई किया जाए टाइप ऑफ Inflation में, तो क्लासीफाई चूंकि हम परसेंटेज पे कैलकुलेट करते हैं और यह परसेंटेज में कैलकुलेट किया जाता है, तो परसेंटेज की रेंज के अकॉर्डिंग हमारा Inflation को क्लासीफाई किया गया है। तो रेंज की बात किया जाए, अगर आपका चार परसेंट तक है Inflation तो उसको हम बोलते हैं क्रीपिंग Inflation, रेंगना। क्रीपिंग मतलब होता है रेंगना, मतलब परसेंटेज जो है आपको चार परसेंट तक ही अगर Inflation है तो आपको क्रीपिंग नेचर का होता है। अगर महंगाई चार से आठ परसेंट तक है, मतलब Inflation फोर से एट परसेंट तक है, उसको हम बोलते हैं ट्रॉन्टिंग Inflation। अब ट्रॉन्टिंग में महंगाई हम कंट्रोल नहीं किए और महंगाई बढ़ के हो गया आठ से दस परसेंट, तो उसको हम बोलते हैं गैलोपिंग नेचर का, दैट इज गैलोपिंग Inflation।
अब गैलोपिंग में भी कोई एक्शन नहीं लिया गया और महंगाई और बढ़ा गया और वह महंगाई एनुअली 10 से 12 परसेंट हो गया। तो यहाँ जे भी परसेंटेज की बात कर रहे हैं इस लाइन में, उसमें एनुअली की बात किया जा रहा है। तो एनुअली अगर 10 से 12 परसेंट तक का अगर रहा Inflation तो हम उसको बोलते हैं run away inflation, run away inflation. अब महंगाई इतना बढ़ गया कि एनुअली से काम नहीं चल रहा है, हमको मंथली कैलकुलेट करना पड़ेगा और समझने के लिए। और महंगाई जो मंथली है वो 20 से 30 परसेंट तक इंक्रीज हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं हाइपर Inflation. ठीक है, तो according to the percentage of inflation हम डिवाइड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में, वो है आपका टाइप ऑफ Inflation. ठीक है, इस ग्राफ में आप देख सकते हैं, चूंकि देखिए ये क्या है ना कि टाइप ऑफ Inflation जो है ना हमेशा ग्रोथ की बात किया जा रहा है, तो कौन तेजी से जा रहा है कौन स्लो जा रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग ये रेट चेंज जो है रहा है ना उसके अकॉर्डिंग ये टाइप क्लासीफाई किया गया। अब बात करते हैं, ये सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब बात करते हैं अगला डिफ्लेशन। तो डिफ्लेशन की बात किया जाए तो डिफ्लेशन में क्या होता है कि डिफ्लेशन में प्राइस जो है आपका डिक्रीज करता है। ठीक है, तो अगर आ, बात किया जाए कि Inflation में 100 से 120, 130 चला गया, 140 चला गया। ठीक है, अब हाईएस्ट 150 पे रुक गए और वहाँ पे आपका प्रोडक्शन जो प्रोड्यूसर होता है वहाँ पे कुछ एक्शन लिया गया या फिर गवर्नमेंट के द्वारा ऐसे स्टेप्स लिए गए जिसके चलते जो प्राइस जो गुड्स और सर्विसेज की थी वो आपको डिक्रीज हुई। तो डिक्रीज होने का मतलब है प्राइस जो है वो फॉल करना शुरू होगा। चूँकि ये बढ़ते बढ़ते 100 से 150 चला गया, अब 100 से 140 आ गया, 120 आ गया, ठीक है, उसका मतलब उस स्टेज में हमारा डिफ्लेशन हुआ। तो सिंपल अगर हम ग्राफ बनाने की कोशिश किए तो यहाँ मान लीजिए सौ रुपया था और ये बढ़ते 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 हाईएस्ट पे चला गया और ये आपका आपको बता रहा है कि यहाँ से यहाँ तक इंक्रीज हुआ है। ठीक है, ये Inflation हुआ और एक सर्टेन हाईएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे जाकर के प्राइस वन फिफ्टी रुपीज़ हो गया। अब सरकार कुछ ऐसा एक्शन ली या प्रोडक्शन कंपनी ऐसा एक्शन ली ताकि प्राइस वहाँ पे घटने की प्रयत्न किया गया, घटाने की प्रयत्न किया गया और प्राइस जो है वो घट करके धीरे धीरे 140 आया, फिर 130 आया और समथिंग धीरे धीरे कम गया। तो ये वाले जो ग्राफ है ये आपको बता रहा है डिफ्लेशन का, जहाँ पे actual price of the goods and services जो है वो आपको डिक्रीज होते हुए दिखेगा। अब रेट चेंज की बात किया जाए तो चूंकि यहाँ पे हाईएस्ट प्राइस था, तो अगर हाईएस्ट प्राइस 150 था और यहाँ पे चला गया 140 में, मतलब माइनस दस रुपये का इम्प्रूवमेंट आया है, माइनस दस रुपये का इम्प्रूवमेंट चूंकि डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, तो रेट ऑफ चेंज क्या हो गया आपको निगेटिव आ गया, तो ग्रोथ कितना हो गया निगेटिव हो गया। तो अगर मैथमेटिकल डिफिनीशन की बात किया जाए तो डिफ्लेशन क्या होता है कि when the price grow at the rate that is less than zero, मतलब लेस देन जीरो का मतलब हो गया क्या निगेटिव। तो अगर प्राइस ग्रो कर रहा है निगेटिव रेट से, इसका मतलब हुआ एक्चुअली प्राइस क्या हो रहा है डिक्रीज हो रहा है। तो ये आपको मैथमेटिक्स आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा।
ठीक है, अब इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। Means that the item that is sold for ten rupees, मतलब जो दस रुपये में बिकता था अब वो दस से कम में बिक रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे चेंज क्या हो गया, निगेटिव। यहाँ पे क्या होगा कि जब प्राइस जो है डिक्रीज करेगा तो प्राइस जैसे ही डिक्रीज करेगा तो मनी का वैल्यू क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज कर जाएगा। तो मनी का जो वैल्यू है वो इंक्रीज कर जाएगा, परचेजिंग पावर जो है वो आपको बढ़ जाएगा। अब बात करते हैं डिसइन्फ्लेशन। तो डिसइन्फ्लेशन और डिफ्लेशन में कंफ्यूज नहीं होना है। Deflation is the opposite of inflation. Inflation में प्राइस जो है वो बढ़ता है और डिफ्लेशन में डिफ्लेशन में प्राइस जो है वो घटता है, ठीक है। तो ये प्राइस घटेगा। और डिसइन्फ्लेशन की बात किया जाए तो disinflation is the type of inflation, ये Inflation का टाइप है, ठीक है। तो Inflation में प्राइस बढ़ता है, ठीक है। तो उसी अनुसार हम कह सकते हैं कि डिसइन्फ्लेशन में भी प्राइस क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। तो डिसइन्फ्लेशन में प्राइस बढ़ता है, बट यहाँ पे ये टर्म इसलिए लाया गया है कि यहाँ पे जो rate of rate of inflation है वो रिड्यूस होता है, ठीक है। तो महंगाई अगर बढ़ते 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 10 से 12 परसेंट चला गया, अब 12 परसेंट हाईएस्ट चला गया और पता चला कि हमारा महंगाई जो है अब थोड़ा सा वहाँ से कंट्रोल होके घटना चला गया। तो रेट की बात किया जाए तो रेट ऑफ Inflation अगर रिडक्शन की बात किया जाएगा तो उसको हम डिसइन्फ्लेशन करेंगे, ठीक है। वो आपको समझ में आ गया डिफ्लेशन, आई थिंक डिफिनेशन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब it is the rate of grow growth of the price that are slowly but price are increasing. मतलब ग्रोथ जो है प्राइस का वो आपको बहुत धीरे धीरे बढ़ेगा, ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अब जैसे सिंपल शर्म में समझे जाए कि सौ रुपया था, सौ से एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस चला गया और एक सौ बीस से हाईएस्ट एक सौ पचास चला गया और पचास के बाद प्राइस बहुत कम रेट से बढ़ रहा है, मतलब एक सौ पचास, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, एक सौ पचपन, उस कंडीशन हाईएस्ट एक सौ पचास चला गया, बट प्राइस क्या हो रहा है, बढ़ ही रहा है, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, बट रेट चेंज जो है वो धीरे धीरे हो रहा है, ठीक है। तो वो आपको है डिसइन्फ्लेशन कहलाएगा। एक सौ पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन होना आपको डिसइन्फ्लेशन का एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स। तो ये प्रोड्यूसर प्राइस प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स क्यों कैलकुलेट करते हैं, तो देखिए सिंपल शब्द में समझा जाए तो जो महंगाई होता है उसको मेज़र करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए क्या है, हमारे पास एक इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो इंडेक्स की बात किया जाए जैसे कि PPI, producer price index, wholesale price index और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ये तीन टाइप के इंडेक्स जो है हम लोग कैलकुलेट करते हैं to understand आपको Inflation, ठीक है, तो उसको मेज़र करने के लिए ये तीन इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है। अब समझते हैं प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स क्या होता है। तो प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स में क्या होगा कि जो भी प्रोडक्शन लेवल पे जो प्रोडक्ट बनते हैं वहाँ पे प्राइस अगर इंक्रीज होता है तो उसी को ध्यान में रखते हुए प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट किया जाता है। तो प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स में पहला बात किया जा रहा है रेंट इंक्लूडेड रहता है। तो जो भी जहाँ भी प्रोडक्शन हो रहा है प्रोडक्शन कंपनी के द्वारा कोई भी गुड्स का, वहाँ पे अगर रेंट कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है तो ऑब्वियसली प्राइस में इन्फेक्ट करेगा। और मटेरियल जो होता है यूज प्रोडक्शन के लिए, वस्तुओं को बनाने में जो भी मटेरियल यूज होता है वो रॉ मटेरियल में अगर प्राइस बढ़ोतरी हो रही है या लेबर कॉस्ट में बढ़ोतरी हो रही है या फिर प्रोडक्शन के और अदर कारण के चलते अगर प्रोडक्शन लेवल पे प्राइस चेंज हो रहा है, तो ये सारे जो है टर्म को, ये सारे फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट करने के लिए। और प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स मेजर करता है कि average average price change received by the producer. तो एवरेज प्राइस चेंज हो रहा है वो प्रोड्यूसर लेवल पे क्या चेंज हो रहा है वो आपका प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स कैलकुलेट होता है। अब प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स क्यों हम लोग कैलकुलेट करते हैं, तो क्योंकि ये ट्रैक करता है आपका ये कि हमारा जो गुड्स और सर्विसेज जो हैं उसका क्लियर कंट्री में किस तरह का Inflation हो रहा है, ठीक है। तो इस ये जो है पीपीआई जो है ये क्लियर पिक्चर देता है कि हमारा कंट्री में किस तरह का Inflation है। तो क्लियर पिक्चर जो है Inflation आपको पीपीआई के थ्रू निकलता है। और पीपीआई के कैलकुलेट करने में गुड्स प्रोडक्शन जो भी होती है गुड्स का उसको भी कैलकुलेट करते हैं, और अगर कोई भी कंपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है तो तो प्रोडक्शन सेक्टर यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी कंसीडर करते हैं और सर्विस सेक्टर को भी हम पीपीआई में कंसीडर करते हैं, ठीक है। और पीपीआई जो है वो मेजर करता है improvement from seller point of view, ठीक है। So PPI measure price improvement, जो प्राइस जो इंप्रूवमेंट हो रहा है सेलर पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट करती है promotion of transport and internal trade, ठीक है। अब इस प्रमोशन ये होलसेल प्राइस इंडेक्स में क्या होता है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स में जो फैक्टर इंक्लूड किया जाता है वो लॉजिस्टिक्स। अगर जो भी वस्तुएँ हैं प्रोडक्शन कंपनी से आकर के होलसेल में आएगा तो कुछ को लॉजिस्टिक तो खर्च होगा ना, तो लाने ले जाने में ढुलाई, माल ढुलाई का खर्चा, वेयर हाउस में रख रही है सामान को रख रहे हैं तो उसका कॉस्ट, और रिस्क कंसिडरेशन, अगर होलसेल वाले लोग अगर रिस्क रख रहे हैं कि हम सामान रख रहे हैं तो उसका सामान अगर ख़राब होती है तो उसका रिस्क जो कौन रहेगा, तो वो सारे कंसीडर करके आपको प्राइस जो है आपका इवेल्युएट होलसेल लेवल पे होता है, ठीक है। तो उसी चीज़ जो फैक्टर इंक्लूड करते हैं, ये सारे फैक्टर को इंक्लूड करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है।
अब बात करते हैं एडवांटेज क्या है डब्ल्यूपीआई का। तो एडवांटेज क्या होता है कि ओवरऑल एस्टिमेशन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो it provide the estimation of inflation at the wholesale level पे। तो होलसेल लेवल पे, चूँकि ये डब्ल्यूपीआई है होलसेल लेवल पे कैलकुलेट होता है, तो होलसेल लेवल पे किस तरह का Inflation है उसको मेजर करने के लिए फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि ग्लोबल और डोमेस्टिक जो इन्वेस्टर होते हैं उसको कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, किस सेक्टर में इन्वेस्ट करना है, तो ये चीज़ के लिए आपको डिसीजन लेने में ये डब्ल्यूपीआई जो है आपको फ़ायदेमंद होता है इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और बात किया जाए और भी कॉन्सेप्ट हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। और आप बात करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स जो कैलकुलेट करते हैं उसके वेटेज के बारे में, तो कभी-कभी वेटेज भी पूछा जाता है। तो <clears throat> जनरली तीन तरह के क्लासीफाई किए गए हैं। एक होता है मैन्युफैक्चर्ड गुड्स जिसका वेटेज जो है 62.23% है। उसके बाद जो हाईएस्ट वेटेज है वो है प्राइमरी आर्टिकल्स का, और जिसका वेटेज है 22.62। और थर्ड जो है फूड, फूड एंड फ्यूल, इसका वेटेज जो है 13.15। तो मैन्युफैक्चर गुड्स में आप देखिएगा कि टेक्सटाइल्स रिलेटेड प्रोडक्ट, उसके बाद paper and paper related product, machinery, tobacco related product, beverages, woods and tobacco और जो भी है तो उसमें आएगा आपको मैन्युफैक्चर में। प्राइमरी में आता है food articles, non food articles और मिनरल्स, और फूड एंड फ्यूल्स में आता है light, power, lubricants, electricity, coals and minerals. ये सारे जो हैं आपको होलसेल प्राइस इंडेक्स में ये आपका वेटेज है, ठीक है। अब बात करते हैं रिसेंट में कुछ चेंजेस आए हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स कैलकुलेशन में। पहले बात क्या कि चेंज इन बेस ईयर, तो बेस ईयर पहले क्या था कि 2004-5 बेस ईयर था, अब बेस ईयर जो है वो चेंज होकर के 11-12 हो गया, ठीक है। तो आपको 2011 आपका बेस ईयर हो चुका है, ठीक है। तो 2011 बेस ईयर हो गया है 2004-5 को चेंज करके। अब बात करते हैं कि नंबर ऑफ आइटम्स जो है वो इंक्रीज हो गया है 676 से सिक्स सेवेंटी, सिक्स नाइन्टी सेवन तक। तो जो भी नंबर ऑफ आइटम्स इन, अ, होते थे, कैलकुलेट करते थे होलसेल प्राइस इंडेक्स में, नंबर ऑफ आइटम जो है वो इन, इंक्रीज कर दिया है। अब क्या आ गया है कि सेपरेट होलसेल प्राइस इंडेक्स निकाला जा रहा है, फूड प्राइस इंडेक्स और एक है सीपीआई फूड प्राइस इंडेक्स। तो ये अलॉन्ग विथ, तो एक सेपरेट सेपरेट आप बात किया जाए होलसेल प्राइस इंडेक्स में एक फूड के लिए एक अलग से, अ, इंडेक्स निकालना जा, निकाला जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं सीपीआई। तो सीपीआई होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो जो बायर्स होते हैं, जो इंड यूजर होते हैं, तो उसके पर्सपेक्टिव में ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को निकाला जाता है। अब सिंपल डिफिनेशन से समझते हैं कि होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है वो, अ, डीआईपीपी निकालता है, जबकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है CSO, central statistics organisation, central statistical organisation निकालती है। Not separated for rural and urban. तो डब्ल्यूपीआई जो है ये अर्बन एरिया के लिए, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए और अर्बन के लिए, आ, मतलब आपको शहरी क्षेत्र के लिए, दोनों के लिए सेपरेट नहीं कर निकालती है, एक साथ निकालती है। जबकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो रीजन बाय रीजन वेरी करता है, ठीक है।
Wholesale price index does not include services. तो सर्विस सेक्टर को होलसेल प्राइस इंडेक्स इंक्लूड नहीं करती है, जबकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो आपको सर्विसेज को भी इंक्लूड करती है, ठीक है। और आगे चलते हैं जीडीपी डिफ्लेटर। तो जीडीपी डिफ्लेटर की बात किया जाए तो जीडीपी डिफ्लेटर मेजर करता है कि जो भी लेवल ऑफ प्राइसेस हैं, so level of prices of all new domestically produce final goods and services in the economy. तो कोई भी एक इकोनॉमिक ईयर में जो भी नए गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस होता है उसके फाइनल प्रोडक्ट को हम जीडीपी डिफ्लेटर कैलकुलेट करते हैं मेजर करने के लिए। तो जीडीपी डिफ्लेटर की बात क्या है तो नॉमिनल जीडीपी जो होता है उसमें अगर रियल जीडीपी को डिवाइड किए और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं तो ये आपको फॉर्मूला हो गया जीडीपी, जीडीपी डिफ्लेटर का, ठीक है। अब बात करते हैं रेसिडेक्स। तो रेसिडेक्स एक इंडेक्स है जो बेसिकली हाउसिंग रिलेटेड इंडेक्स है, ठीक है। तो Residex is a house index that track changes in the price, ठीक है, चेंज इन द प्राइस. और प्राइस किसका? हाउसिंग प्रोडक्ट का। तो हाउसिंग प्राइसेस का जो भी अगर प्राइस चेंज हो रहा है तो उसको आ, इन चेंज को आ, उसके प्राइस के चेंज को इंडिकेटर के लिए हम एक इंडेक्स निकालते हैं जिसको हम बोलते हैं हाउसिंग प्राइस इंडेक्स, एचपीआई, ठीक है। अब हाउसिंग प्राइस इंडेक्स निकालने के लिए हम एक बेस पीरियड लेते हैं और उसी के आधार पर हम ये इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं। अब रेसिडेक्स प्रोवाइड क्या करता है? Residex provide quarterly data on housing prices up to NIBOR level, ठीक है। ये क्वार्टरली डेटा आपको निकालती है। अब H P I launch by National Housing Bank in 2007। तो रेसिडेक्स जो है वो रेसिडेक्स में हम लोग एच पी आई कैलकुलेट करते हैं, हाउसिंग प्राइस इंडेक्स, और हाउसिंग प्राइस इंडेक्स प्रथम दो हज़ार, प्रथम बार 2007 में नेशनल हाउसिंग बैंक के द्वारा रिलीज किया गया था। National housing board, National Housing Bank Residex helps buyer and seller to check check and compare the price before the entry into the transaction. जो भी अगर कोई घर खरीदना चाह रहा है, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई भी एक्टिविटी करना चाह रहा है, तो ये इंडेक्स इंडिकेट करता है कि पहले क्या प्राइस है था, अभी क्या प्राइस है, ताकि जो बायर्स और सेलर है एक राइट डिसीजन ले पाए, ठीक है। तो ये आपका इंडेक्स हाउस से रिलेटेड है। Index help policy maker, bank, housing finance company, builders, investor, individual, ठीक है, ये सारे को फ़ायदेमंद होता है ये इंडेक्स, ताकि वो ट्रैक करता है कि प्राइस मूवमेंट कैसा क्या है, नहीं तो रेसिडेक्स ये समझ गए होंगे। अब बात करते हैं मेजर टू कंट्रोल Inflation. तो हम Inflation को कंट्रोल करने के लिए क्या स्टेप्स लेती है सरकार, तो क्या स्टेप्स लेने चाहिए? तो जनरली गवर्नमेंट तीन तरह के स्टेप्स लेते हैं, एक है फिजिकल मेजर, दूसरा है एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर और तीसरा है अदर्स मेजर। तो ये तीन मेजर जो है गवर्नमेंट के द्वारा लिया जाता है ताकि हमारा जो Inflation है वो कंट्रोल रहे।
अब बात करते हैं फिजिकल मेयर। तो फिजिकल मेयर में क्या होता है कि reduce import duty of food item. चूँकि फूड आइटम डेली नीड्स में आता है तो जो भी आपका फूड आइटम हम इंडिया में इंपोर्ट करते हैं तो उसका इंपोर्ट ड्यूटी हम समझिए कि रिड्यूस कर देंगे। तो रिड्यूस जैसे कर देंगे तो हमारा इंपोर्ट ड्यूटी घट गया, तो मतलब प्राइस ऑब्वियसली इंडिया में घट जाएगा। Subsidy subsidising subsidising food under food security act 2013। तो फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंतर्गत हमारा जो भी फूड आइटम है अगर प्राइस बढ़ रहा है तो हम उसको सब्सिडी के प्रोवाइड करते हैं और जो यूजर है उसके पास हम सब्सिडाइज्ड प्राइस पे उपलब्ध कराते हैं। अब तीसरी बात क्या जाए, रिड्यूस इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो सरकार के पास ये पावर है कि इनडायरेक्ट टैक्सेस को रिड्यूस करे, तो जो भी टैक्सेस होते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस अंदर जीएसटी, उसको थोड़ा सा एडजस्ट किया जाता है और घटाया जाता है, ताकि जो भी हमारे डेली नीड्स का जो वस्तुएँ मैन्युफैक्चर हो रही है उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट या फिर टैक्सेस कम हो जाए, तो इंड यूजर पे जो फाइनल प्राइस जाएगा वो लेस जाएगा, ठीक है, तो आपको Inflation कंट्रोल हो जाएगा। अब बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर। तो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर में क्या कि, क्या होता है कि जो भी वस्तुएं हमको फूड आइटम है जो हमको वही महंगा हो रहा है, ये हो सकता है कि हम लोग बाहर एक्सपोर्ट कर दे, कर दे रहे हैं और हमारे ही वस्तुओं की आवश्यकता हो रही है यहाँ पे, बट वो अब अवेलेबल ही नहीं है। तो अवेलेबिलिटी हमारे देश में बनी रहे और इसीलिए आपको बैन किया जाता है फूड आइटम को एक्सपोर्ट में। तो फूड आइटम को एक्सपोर्ट ही नहीं कर पाएगी तो सारा वस्तुएं इंडिया में रहेगी, तो जो प्रोडक्शन जो भी हो रहा है और जो भी प्रोडक्ट चाहिए उसमें कमी नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो प्रोडक्ट जो है ज़्यादा रहेगा इंडिया में, तो आपको प्राइस कहीं ना कहीं आपको उसमें जो है वो डिक्रीज होता हुआ दिखेगा। Jan Aushadhi shop for cheaper medicine, तो मेडिसिन भी हमको डेली नीड्स में आता है, तो जन औषधि शॉप खोला गया जिसमें चीपर रेट पर प्राइ-, चीपर प्राइस पे मेडिसिन उपलब्ध किया जाता है। आयुष्मान भारत के अंतर्गत फ्री मेडिकल और सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। जो गरीब लोग हैं उनको आयुष्मान भारत के तरह तहत आपको फ्री मेडिकल और सुविधाएं प्रदान, मेडिकल सुविधाएं प्रदान की जाती है। मॉनेटरी मेजर लिया जाता है। अब मॉनेटरी मेजर में क्या होता है कि रेपो रेट को कर दिया जाता है हाई, तब रेपो रेट हाई कर दिया जाएगा तो इससे क्या होगा कि बैंकों के पास पैसा कम जाएगा और बैंक के पास पैसा कम गया तो वो लोन कम दे सकती है और लोगों के पास पैसा कम जाएगा तो सामान कम खरीदेंगे। अब जैसे ही डिमांड कम होगी तो वस्तुएं का प्राइस जो है वो ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर हुआ। अदर मेजर क्या होते हैं, Empowering state और unit union territory to impose stock limit of onion, pulse और एडिबल। ये जो भी डेली नीड्स हैं उसको स्टॉक लिमिट इम्पोज करने के लिए यूनियन टेरिटरीज को सजेशन दिया जाता है गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। Zero import duty on pulse और ओनियन, तो पल्स और ओनियन हमारा डेली नीड्स में आते हैं तो उसका जो इम्पोर्ट ड्यूटी है वो जीरो कर दिया जाता है। Free movement of fruit and veg, ये सारे आपको है, आ, ये सारा कॉन्सेप्ट इस वीडियो में था। तो आज का ये वीडियो आज यहीं पे ख़त्म करते हैं, हम सारा ऑल थिंग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो thank you for watching this video और बाय बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please subscribe this channel. Bye bye and take care.